पूरे दिन आपको किन किन संगहशों से गुजरना पड़ेगा साथी किन उपाईयों को करके आप परिशानियों जे छुटकारा पा सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं हमारा ये खास चो आज का राशिफल मेश राशी व्यापार में स्थिती नरम हो रहेगी शत्रुभय, चिंता, संतान को कष्ट अपवय के कारण बनेंगे व्रात्रपक्ष में विरोध होने की संभावना है आएवय की स्थिती समान रहेगी उपाय धरम करम के कामों में योगदान दे व्रिशब राशी, मेल मिलाब से काम बनाने की कोशिश लाब देगी अपने काम में सुविधा मिल जाने से प्रगती होगी समाज में मान सम्मान बढ़ेगा यात्रा का दूर गामी परिणाम मिल जाएगा उपाय आज किसी कन्या का अनाधर ना करें नहीं तो नुपसान होगा मिथुन राशी, यात्रा प्रवास का सार्थक परिणाम मिलेगा मेल मिलाब से काम बनाने की कोशिश लाब देगी अपने काम में सुविधा मिल जाने से प्रगती होगी मेहमानों का आगमन होगा उपाय आज कृष्ण भगवान की छटी मनाए संतान सुख मिलेगा करक राशी राजकी कार्यों और पैत्रक संपत्ती से लाब होगा नैतिक दाइरे में रहें पुरानिक ज्यलती का पश्वा ताप होगा दामपत्ती जीवन सुखद रहेगा उपाय बजरंग बली को चोला और सिंधू चढ़ाए सिंग राशी आएके अच्छे योग बनेंगे संतान की उन्नती के योग है स्त्री संतान पक्ष का सहयोग मिलेगा पुराने मित्र से मिलन होगा स्वविवेक से कारे करें शत्रू पक्ष से साबधान रहें उपाय आज गुरू की सेवा और दान करें कन्या राशी आगे आगे गोरक जागे वाली का हावत चरितार्थ होगी महमानों का आगमन होगा परिवारजन का सहयोग वा समन्वे काम को बनाना आसान करेगा आत्म विश्वास बढ़ेगा उपाय आज कउओं को रोटी खिलाएं और दाना डालें तुला राशी जीवन साथी अत्वा यार दोस्तों के साथ साजे में किये जा रहे काम में लाब मिल जाएगा पूर्व नियोजित कारक्रम सरलता से संपन्न हो जाएंगे जोखिम से दूर रहना ही बुद्धी मानी होगी उपाय आज भैरव मंदर में दर्शन करे प्रिश्यक राशी लाब में आशा ती बृद्धी तै है मगर नकरात्मक रुप ना अपनाए आशा और उत्साह के कारण सक्रियता बढ़ेगी स्वास्ते मध्यम रहेगा समाज में मान सम्मान बढ़ेगा उपाय मंदिरों की सफाई करेंगे तो भगवान का अशिर्वाद बना रहेगा धनू राशी जीवन साथी का परामर्श लाब दायक रहेगा व्यापार वनोक्वी में स्थिपी अच्छी रहेगी शुप कारियों का लाब दायक परिणाम होगा कामकाज की अधिकता रहेगी उपाय गाएं को मीठी रोटी खिलाएं और बुजुर्गों की सेवा करें घन लाब होगा मकर राशी प्रिये जनू की समागम का अवसर मिलेगा अवरुद कारे संपन्न हो जाएंगे कामकाज की विस्तता से सुख आराम प्रभावित होगा मानसिक एवं शारिरिक शिथलता पैदा होगी उपाय मंदर में ध्वजदान करें सम्रिधी बढ़ेगी कुम्ब राशी कारुबारी आत्रा को फिलहाल ताले आईवय की स्थिति सामान रहेगी अपने हितैशी समझे जाने वाले ही पीट पीछे नुकसान पहुँचाने की कोशुश करेंगे उपाय मास मदरा से दूर रहे और गौ सेवा करें हर परिशानी दूर होगी मीन राशी राचकी कारियों और पैत्रक संपत्ती से लाब होगा कारुबारी यात्रा को फिलहाल ताले शेक्षनिक कारे आसानी से पूरे होते रहेंगे श्रम साध्य कारियों में सफल होगे उपाय आज दुर्गा शप्तशती का पाठ करें लाब मिलेगा जाहिर है आज के समय में बहुत से ऐसे लोग हैं जो राशी फल में विश्वास रखते हैं और उनकी राशी उनके लिए कारगर भी सावित होती है ऐसे लोगों के लिए हम रोजाना अपना ये शो लेकर आते हैं ताकि वो अपनी दंचारिया को जान सकें खेर आज के राशी फल में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे है से निउस भारत के साथ हर खबर आपके साथ आपके हाथ